Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HPPSC Shimla के आने वाले दो बड़े एग्ज़ाम के बारे में, जिनकी अपडेट का सभी इंतज़ार कर रहे हैं। तो लेक्चर स्कूल न्यू कैडरे की जो वैकेंसी एडवर्टाइज़ हुई थी, टोटल 585 ये वैकेंसी है और इसका टेंटेटिव शेड्यूल भी डिक्लेयर कर दिया गया था, जिसमें कि एग्ज़ाम जो है वो 29 मार्च के बाद होने थे। और दूसरा एग्ज़ाम है अलाइड सर्विसेज का, जो कि काफ़ी ज़्यादा वेट के बाद एग्ज़ाम मतलब वैकेंसी एडवर्टाइज़ हुई है। और अभी दोबारा पोर्टल यहाँ पे ओपन है क्योंकि नई वैकेंसी ऐड हुई थी। और 27 मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हो, जिन्होंने पहले अप्लाई कर दिया उनको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम लेक्चर स्कूल न्यू कैडरे की जो वैकेंसी है उनका बात करें, उनकी बात करें तो सब्जेक्ट वाइज ये वैकेंसी एडवर्टाइज़ हुई थी। और टेंटेटिव शेड्यूल आने के बाद अभी काफ़ी कम दिन बचे हुए हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो कन्फ्यूज़न में है कि क्या टेंटेटिव शेड्यूल के अकॉर्डिंग ये एग्ज़ाम होगा। तो अब हाई चांसेस हैं कि आपको टेंटेटिव शेड्यूल के अकॉर्डिंग ये एग्ज़ाम देखने को नहीं मिलेगा। उसके रीज़न मैं आपको बताता हूँ। क्या होता है कि जब भी किसी एग्ज़ाम का टेंटेटिव शेड्यूल आता है तो ऐसा नहीं है कि उसका फाइनल शेड्यूल जो है वो कमीशन नहीं डालता है। उसका फाइनल शेड्यूल जो है वो कम से कम 20 से लेके 30 दिन पहले किसी भी एग्ज़ाम का कमीशन को देना पड़ता है। और लगभग 10 से 12 दिन पहले जो है वो एडमिट कार्ड भी अपलोड करने पड़ते हैं, जो कि अभी तक लेक्चर स्कूल न्यू कैडर की जो वैकेंसी है उनमें किसी भी सब्जेक्ट के जो एड, एडमिट कार्ड हैं वो नहीं आए हुए हैं। इसका मतलब पूरा पूरा चांसेस हैं कि एग्ज़ाम आपको टेंटेटिव शेड्यूल के अकॉर्डिंग नहीं देखने को मिलेंगे। और जो बातें आ रही है कि मई में एग्ज़ाम हो सकते हैं, मुझे लगता है कि वैसा ही अब होने वाला है या एग्ज़ाम आगे शिफ्ट होने वाले हैं। हो सकता है अप्रैल एंड से एग्ज़ाम शुरू हो जाएं। और इसमें मैंने आपको बताया था कि पहले ये भी बात चली हुई थी कि जो पेपर वन है सभी सब्जेक्ट में वो कॉमन रहेगा, तो उसको एक साथ करवा लिया जाए और पेपर टू अलग अलग करवाया जाए। लेकिन अभी जब रिसेंटली बात हुई तो उनका कहना है कि इंडिविजुअल शेड्यूल आएगा, तो अभी बैकएंड में कुछ चीज़ें चली हुई हैं जिसकी वजह से हम शेड्यूल नहीं बना रहे हैं, तो ये बात उनकी तरफ से कही गई। तो इस हिसाब से एग्ज़ाम शिफ्ट हो रहा है आगे। और अब आपको थोड़ा और टाइम जो है वो तैयारी के लिए मिल जाएगा। अपनी तैयारी को ऐसे रखिए कंटिन्यू, और मेरे हिसाब से तो आप प्रिपेयर फ़िलहाल के लिए ट्वेंटी नाइन मार्च तक करिए, जिस हिसाब से आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। उसके बाद आप आपको जितना टाइम आगे मिलता है उसके अकॉर्डिंग आप फिर से रिवीजन शुरू कर सकते हैं, या कुछ चीज़ें आपसे छूटी हैं या कुछ चीज़ों को आपने सिर्फ एक बार पढ़ा है तो उसमें आप फोकस कर सकते हो। अगर हम बात करें अलाइड सर्विसेज एग्ज़ाम की, तो इसके हाई चांसेस हैं कि एग्ज़ाम आपको जून में देखने को मिले। और इसमें ऐसा है कि अभी पोर्टल दोबारा ओपन नहीं होता तो आपको ये एग्ज़ाम जल्दी देखने को मिल सकता था, लेकिन क्या होता है कि अभी कुछ लोग दोबारा से अप्लाई, मतलब दोबारा का मतलब है कि कई लोग होते हैं जो ईटीआई की वैकेंसी का वेट करते हैं और पहले वैकेंसी कम थी तो अब वैकेंसी ज़्यादा हो गई, तो ज़्यादा लोग इसमें और अप्लाई करेंगे। फिर क्या होता है कि जब जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट होती है तो उसके बाद जो है सारे एप्लीकेशन फॉर्म चेक होते हैं, जिसमें कि पर डे का हिसाब होता है, जिस हिसाब से पूरा प्रोसीजर चलता है। तो अभी उसमें टाइम लगेगा। फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिस हिसाब से कम से कम एक से दो महीने बाद ही आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। तभी मैं कह रहा हूँ कि जून में आपको ये एग्ज़ाम देखने को मिल सकता है, तो आपको जून के हिसाब से अपनी तैयारी को टारगेट करना है और उस हिसाब से पूरी प्रेपरेशन करनी है। प्रीवियस पेपर आप इस एग्ज़ाम में डेफिनेटली लगाना और उसके हिसाब से भी देखना कि क्या-क्या वहाँ पे जो है वो किस तरह के क्वेश्चन देखने को मिले थे। और बढ़िया बढ़िया जो टेस्ट सीरीज़ आपको अवेलेबल होती हैं उन उनको भी आप जो है वो उसके हिसाब से अपनी तैयारी के बाद उनको लगा सकते हो, या मॉक टेस्ट हैं उनको भी कर सकते हो। वहाँ से आपकी प्रेपरेशन जो होगी वो और बूस्ट होगी, आपको और चीज़ें क्लियर होंगी। और पीएससी शिमला के तो आप जितने क्वेश्चन पेपर लगा सकते हो आप सारे लगा लेना, ऐसा नहीं सिर्फ अलाइड सर्विसेज के सारे क्वेश्चन पेपर आप लगा लेना, वहाँ से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो कुछ इस, इस हिसाब से ये सारी चीज़ें हैं। I hope यहाँ से आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि किस तरह से लेक्चर स्कूल न्यू कैडर का जो वैकेंसी है वो आगे शिफ्ट हो रही है और अलाइड सर्विसेज का एग्ज़ाम आपको जून में देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें हैं। बाकी इसके अलावा भी बहुत सारी अपडेट चैनल पे जल्दी आ रही हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।